Hi friends, welcome to my YouTube channel. आप सभी का स्वागत है मेरे किचन में। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ nankhatai, वो भी बिना ओवन के और बहुत ही सिंपल इंग्रेडिएंट्स के साथ बहुत ही जल्दी बनने वाली ये nankhatai है। तो चलिए अब हम बनाते हैं।
तो nankhatai बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक बॉल बेसन, हाफ बॉल मैदा, मैंने यहाँ पे शुगर पाउडर यूज़ किया है और यहाँ पे हाफ बॉल सूजी, बेकिंग पाउडर और ये कोकोनट पाउडर। तो चलिए अब हम बनाते हैं। तो सबसे पहले मैं एक बाउल ले लूँगी, बाउल में मैदा को ऐड कर लूँगी। इसके बाद मैं इसमें बेसन ऐड कर दूँगी और जो हमने सूजी लिया हुआ था वो भी हम ऐड कर देंगे। इसके बाद मैं इसमें ऐड कर दूँगी कोकोनट पाउडर। अब जो है हम सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद जो है मैं इसको साइड में रख दूँगी और एक और बाउल ले लेंगे हम। इस अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी तेल। अगर आपको घी पसंद है तो आप घी भी ऐड कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे तेल ऐड किया हुआ है, इसमें मैं शुगर पाउडर ऐड कर दूँगी। इसके बाद जो है मैं इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। इसे हमें तब तक मिक्स करना है जब तक ये अच्छे से फॉर्म में ना आ जाए। तो ये देखिए अच्छे से हमारा शुगर ऑयल के साथ मिक्स हो चुका है। आप भी ऐसे ही करके मिक्स कर लें। तो ये अच्छे से मिक्स होके रेडी हो चुका है। अब जो है मैं इसमें ऐड कर दूंगी, हमने जो मिक्स करके रखा हुआ था मैदा को वो ऐड कर देंगे इसमें। मैं इसमें आधा ही है पहले ऐड करूँगी। इसके बाद इसमें ऐड कर देंगे बेकिंग पाउडर। मैंने यहाँ पे बेकिंग पाउडर ऐड कर दिया है। अब मिक्स कर लूँगी अच्छे से। हम थोड़ा-थोड़ा इसमें मैदा ऐड करके मिक्स करते रहेंगे। थोड़ी देर मिक्स करने के बाद अब जो है मैं इसको हाथों से मिक्स कर लूँगी। इसके बाद जो है मैं इसमें हल्का सा दूध ऐड कर दूँगी ताकि जो nankhatai है उसका फ्लेवर बहुत अच्छा से आए। तो मैंने एकदम हल्का सा दूध ऐड किया है और अब जो हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए मैंने मिक्स कर लिया, कितने अच्छे से डो में बाइंडिंग आ गई है हमारी। तो अब जो है हम इसको शेप दे देते हैं। तो मैंने इसको हल्के ही हाथों से गोल किया हुआ है। इसके बाद जो हम हाथों पे लेके अच्छे से दबा देंगे चारों तरफ और एक अच्छा सा शेप दे देंगे। अगर आपको दूसरा भी शेप पसंद आए तो आप दे सकते हैं, बट nankhatai का शेप यही होता है। इसके बाद जो है आप ऐसे ही करके सारे बना लें। तो मैंने यहाँ पे सारे बना लिए हुए हैं। अब जो मैं इसमें हल्का सा कट लगा लूँगी।
इसे nankhatai देखने में बहुत ही अच्छी लगती है। तो मैंने कट लगा लिया और आपके पास जो भी ड्राई फ्रूट हो आप ऐड कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे बादाम ऐड किया हुआ है। अब जो है मैं इसको बेक करूँगी। तो मैं यहाँ पे ओवन का यूज़ नहीं करूँगी, मैं मैं इसको गैस पे ही बेक करूँगी। तो मैंने एक बर्तन ले लिया है, उसमें मैं नमक ऐड कर दूँगी। नमक को हम चारों तरफ अच्छे से फैला लेंगे। इसके बाद जो है मैं इसको फैलाने के बाद से ढक दूँगी थोड़ी देर तक, ताकि नमक एकदम अच्छे से गर्म हो पाए। तो थोड़ी देर बाद नमक हमारा गर्म हो चुका है। अब जो मैं इसमें एक स्टैंड रख दूँगी और उसके बाद एक प्लेट रख के उसमें हम अपनी nankhatai को चारों तरफ से अच्छे से हम रख लेंगे। nankhatai को हम थोड़ा-थोड़ा स्पेस दे के रखेंगे ताकि जब वो फूले तो एक दूसरे के साथ चिपके ना। उसके बाद अब ढक देते हैं लो फ्लेम पे करके। कम से कम 20 मिनट बाद ये देखिए nankhatai हमारी एकदम अच्छे से फुल हो गई है और बेक भी हो गई है। अब जो हम इसको बाहर निकाल लेते हैं, तो आप संभल कर निकालें, बहुत ही गर्म होती है। अब जो है हम इसको हाफ एन आवर के लिए छोड़ देते हैं ताकि वो ठंडा हो जाए। तो अब ये ठंडा हो गया है एकदम अच्छे से और ये देखिए दोनों तरफ कितने अच्छे से हमारी nankhatai सीख के हो गई है। तो अब हम इसको सर्व कर लेते हैं। तो आप ऐसे ही अपने अपने घरों में nankhatai बनाएं, बहुत ही टेस्टी बनती है और बच्चों को भी बहुत पसंद आती है। तो होप गाइज आप सबको मेरी recipe पसंद आई होगी। तो आप मुझे कमेंट कीजिएगा और मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर कीजिएगा। Thanks for watching my video.